22 जनवरी को भगवान श्री राम अयोध्या में विराजमान होंगे। इसे लेकर प्राण प्रतिष्ठा आयोजन किया जाएगा। इस भव्य कार्यक्रम को लेकर देश भर में तैयारियां की जा रही है और लोगों को कार्यक्रम में आमंत्रित करने के लिए आमंत्रण पत्र भेजे जा रहे हैं। मंदिर समिति की ओर से 22 जनवरी को हर मंदिर में तैयारी हो, इसे लेकर हिंदूवादी संगठनों का भी जिम्मेदारी सौंपी गई है। एक जनवरी से 10 जनवरी तक अजमेर महानगर में मौजूद सभी मंदिरों के लिए समिति बनाई गई है। यहाँ सभी स्थानों पर मंदिरों में विशेष सजावट के साथ ही पूजा अर्चना को लेकर व्यवस्थाएं की जा रही है। इसे लेकर राम मंदिर समिति की ओर से पीले चावल, श्री राम मंदिर की तस्वीर और पत्रक वितरित किए जा रहे हैं, जो सभी स्थानों पर भेजे जाएंगे।
जी वैसा कल से राम मंदिर को लेकर के निमंत्रण दिए जाएंगे, किस तरीके से रहने वाला है, कहाँ तक ये?
हाँ, चित्तौड़ प्रांत में ये योजना एक से दस जनवरी तक है। संपूर्ण देश में ये एक से पंद्रह जनवरी तक ये आयोजित होने वाला महाअभियान है। इस अभियान में मंदिर आधारित समितियां बनी है जो प्रत्येक घर घर तक जाकर, प्रत्येक गांव, ढाणी, कस्बे में और शहर में जाकर, प्रत्येक सनातनी के घर जाकर अयोध्या से अभिमंत्रित होकर ये आए हुए पीले अक्षत, हल्दी वाले अक्षत ये घर घर तक पहुंचाए जाएंगे। भगवान राम का चित्र, जिसमें भगवान राम के भव्य मंदिर का स्वरूप भी वर्णित किया हुआ है, वो भी भेंट किया जाएगा। इसके साथ ही एक पत्रक दिया जाएगा जिसमें भगवान की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर संपूर्ण जानकारी है। इस प्रकार की जानकारी के पीछे भाव यह है कि घर का प्रत्येक सदस्य, चाहे गोद में कोई बालक हो वो भी, और वृद्ध से वृद्ध व्यक्ति भी, 22 जनवरी को दोपहर 11 से लेकर मृगशिला नक्षत्र में जब उसकी प्राण प्रतिष्ठा भगवान की होगी, 11 से 1 अपने निज मंदिर में रहे और जो मंदिर है मेरा वो ही मेरी अयोध्या है, मेरे कॉलोनी का मंदिर, मेरे गांव का मंदिर मेरी अयोध्या है, इस भाव से वो आए और जो समारोह है वो सामूहिक रूप से सभी लोग मिलकर उसका जो उत्सव में सहभागिता निभाएं, उसको देखें, उसके पश्चात महाआरती हो और पश्चात उसके बाद प्रसाद का वितरण हो। इस भाव से अक्षत दिए जा रहे हैं।
सर पीले पीले चावल और ये भी बांटे जाएंगे।
पीले चावल घर घर दिए जाएंगे। ये निमंत्रण है मंदिर पर आने का। परिवार सहित जो है मंदिर पर आना है आपको, और ये जो चित्र है वो भगवान को अपने विराजमान करना है अपने पूजा के कक्ष में।
कल से ही है।
ये एक तारीख से अभियान का शुभारंभ होगा और दस तक निरंतर चलने वाला है ये अभियान।
ठीक है।